नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आपके लाया हूँ साइबर अपराध पर निबंध। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भूमिका। आज के वक्त में दुनिया काफ़ी तेज़ी के साथ डिजिटल हो रही है। आज हम घर बैठे किसी भी व्यक्ति को चंद मिनटों के अंदर पैसे भेज सकते हैं और दुनिया के किसी भी कोने से अपने अकाउंट में पैसे मंगवा सकते हैं। लेकिन इंटरनेट की इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इसका दुरुपयोग कर रहे हैं। लोगों को ऑनलाइन अपने जाल में फंसाकर उनके पैसे हड़पने का काम कर रहे हैं, जिसे हम लोग साइबर अपराध के नाम से जानते हैं। ऑनलाइन से जुड़ा हुआ आपराधिक गतिविधि, जिसमें अपराधी कई अवैध तरीके से लोगों को अपने जाल में फंसाते हैं और उनका पैसा हड़प कर जाते हैं। यह एक गंभीर अपराध है जो दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। इसलिए हम सबको मिलकर साइबर अपराध जैसी घटनाओं से बचने के लिए लोगों को जागरूक करने की ज़रूरत है। ऑनलाइन अगर हम किसी प्रकार का भी लेन देन करते हैं तो हमें सुरक्षित तरीके का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि हम अपने पैसे को बचा सकें। साइबर अपराध के प्रकार। हैकिंग। हैकिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हैकिंग करने वाला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के परमिशन के बिना उसके गोपनीय डेटा को सेव करता है और उसके आधार पर ही लोगों के बैंक अकाउंट से पैसे चुराने का काम करते हैं। फिशिंग। फिशिंग को हिंदी में जालसाजी कहते हैं। इसमें लोगों को ठीक वैसे ही फंसाया जाता है जैसे जाल के माध्यम से मछलियों को, इसलिए इसे फिशिंग का नाम दिया गया है। इसमें सबसे पहले जालसाजी करने वाला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को ईमेल भेजता है और जो किसी प्रतिष्ठित कंपनी, आपके बैंक, क्रेडिट, ऑनलाइन शॉपिंग के होते हैं। इस ईमेल पर वह पैसों का लालच देते हैं और लोगों से बैंक से संबंधित जानकारी देने को कहा जाता है। ऐसे में लोग यहाँ पर अपना पर्सनल डेटा देते हैं और उसके बाद जालसाज वाले व्यक्ति उनके डेटा के माध्यम से ही उनके साथ जालसाजी करते हैं। स्पैम ईमेल। इसमें अनेक प्रकार के ईमेल आते हैं जिसमें लोगों को एक ऐसा ईमेल भेजा जाता है जिससे कंप्यूटर का सभी डेटा बर्बाद हो जाता है और फिर उस डेटा को वापस लेने के बदले मोटी रकम की मांग करते हैं। हैकर पैसों की जगह क्रिप्टो करेंसी की मांग करते हैं। रैंसमवेयर। यह एक प्रकार का ऑनलाइन फिरौती मांग का तरीका है। इसमें सबसे पहले आपके कंप्यूटर में जितना भी फाइल है उन्हें हैकर द्वारा इनक्रिप्ट कर दिया जाता है। इनक्रिप्ट होने से हमारा सारा डेटा ख़राब हो जाता है। इसके बाद इस डेटा को दोबारा डिक्रिप्ट करने के बदले लोगों से फिरौती की रकम मांगी जाती है। फिरौती की रकम नहीं देने पर कंप्यूटर के सभी फाइल को नष्ट कर दिया जाता है।
साइबर स्टॉकिंग, यह एक प्रकार का ऑनलाइन हमला करने जैसा होता है, जिसमें निजी जानकारी का गलत उपयोग, ऑनलाइन गाली व अपमानित करना, ऑनलाइन ब्लैकमेलिंग करना इत्यादि शामिल है। साइबर अपराध के प्रभाव। साइबर अपराध ने कई लोगों का जीवन बर्बाद कर दिया है। साइबर अपराध में शामिल लोगों को हैकर के नाम से जाना जाता है। यदि हम व्यक्तिगत स्तर पर चर्चा करें तो इससे प्रभावित लोग अभी भी नुकसान की भरपाई करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ ने तो आत्महत्या करने का फैसला किया और कुछ लोगों के सारे पैसे ऑनलाइन चोरी कर लिया गया, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति काफ़ी कमज़ोर हो गई है। कंपनी के स्तर पर हम देखें तो कंपनी में से कुछ चीज़ें होती है जो काफ़ी गोपनीय होती है और ऐसे में अगर कोई उन्हें चोरी कर ले तो कंपनी को अरबों का नुकसान होता है। इसलिए साइबर अपराध के प्रभाव काफ़ी खतरनाक होते हैं। यह किसी भी व्यक्ति के जीवन को बर्बाद कर सकता है। इसलिए सरकार को इसके ऊपर कड़ी लगाम लगाने के लिए कठोर से कठोर और कानून बनाने होंगे, ताकि कोई भी साइबर अपराध करने की कोशिश ना करे और अगर करता है तो उसकी पूरी ज़िंदगी जेल में कटे। कुछ मामलों में देखा गया है कि सरकार भी साइबर अपराध की शिकार हो जाती है और अगर ऐसा होता है तो राष्ट्र की सुरक्षा खतरे में पड़ जाएगी, क्योंकि सरकार के पास अधिक मात्रा में गोपनीय जानकारी होती है जो देश की सुरक्षा से जुड़ी होती है। तो उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.